दोस्तों, चिंता, परेशानी, डर, गम और वहम सब आपके मन के अंदर है। अपने बनाए इस माया जाल से बाहर निकल कर देखें, दुनिया कितनी सुंदर है और आप भी एक सिकंदर हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Dhanu राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? Dhanu राशि के अलावा Dhanu लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, वह समय आने वाला है जिस समय का आप बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। एक सप्ताह के भीतर भीतर 30 अक्टूबर से लेकर 4 नवंबर तक आपकी राशि पर महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलेंगे, जो समय को भी महत्वपूर्ण बना देंगे। लंबे समय से आपकी राशि पर राहु की नीच दृष्टि पड़ रही है, जो अनावश्यक मानसिक अशांति जैसे भाव पैदा कर रही है। इस वर्ष से राशि के साथ साथ राशि स्वामी गुरु भी राहु के प्रभाव क्षेत्र में आ चुका है। राशि और राशि स्वामी गुरु दोनों पर राहु के प्रभाव से परिस्थितियां और अधिक प्रतिकूल बन गई हैं। गुरु और राहु के युति योग से गुरु चंडाल योग का निर्माण हो रखा है। अत्यधिक शुभ भाव पंचम भाव पर यह योग काफी नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर रहा है। राहु के साथ गुरु के आने से राहु की शरारतें और षड्यंत्रों में अत्यधिक वृद्धि हो जाती है। राहु किसी न किसी रूप से परेशानी पैदा करने के प्रयास में लगा रहता है। इस योग के कारणवश गुरु के अत्यधिक शुभ गोचर का भी वह लाभ नहीं मिल पा रहा जो कि मिलना चाहिए, परंतु अब पासा पलट जाएगा, सब कुछ मिलेगा। वीडियो में विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे, इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो के अंत तक बने रहें। पंचम भाव लक्ष्मी स्थान पर गुरु का संचार अत्यधिक उत्तम है। लक्ष्मी माँ की विशेष प्रसन्नता प्राप्त होती है। पूर्व जन्म में किए पुण्य के कार्यों का भी शुभ फल मिलता है। संतान सुख में वृद्धि होती है। बुद्धि स्थान पर गुरु के संचार से लक्ष्मी माँ के साथ साथ सरस्वती माँ का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है, परंतु राहु के प्रभाव से लक्ष्मी और सरस्वती माँ की कृपया के नहीं बल्कि नाराजगी के पात्र बने हुए हैं। इसके अलावा इस योग पर शनि की वक्र दृष्टि जख्मों पर नमक लगाने जैसा कार्य कर रही है। इस दृष्टि ने बचे खुचे हुए गुड़ को भी गोबर कर रखा है। गुरु और शनि का शुभ गोचर होते हुए भी परिस्थितियां प्रतिकूल बनी हुई है, परंतु चिंता का कोई विषय नहीं है। एक सप्ताह के भीतर आने वाले यह बदलाव शेष वर्ष के साथ साथ नव वर्ष 2024 को भी महत्वपूर्ण बना देंगे।
इस बदलाव से जख्मों पर नमक नहीं बल्कि जख्मों पर मरहम लगेगी। विघ्न, बाधा और विपत्तियों से छुटकारा मिलेगा। जीवन पर छाए निराशा और संकट के घनघोर बादल साफ हो जाएंगे। हर तरफ से परिस्थितियां आपके पक्ष में होती हुई दिखाई देंगी। दीपावली से पहले यह बदलाव दीपावली को भी खुशनुमा बना देगा। समय की शुभता का भरपूर लाभ मिलेगा। सबसे पहले गुरु चंडाल योग से छुटकारा मिलेगा, फिर शनि की चाल में यू टर्न समय को महत्वपूर्ण बना देगा। 30 अक्टूबर को rahu ketu rashi parivartan कर एक एक भाव पीछे चले जाएंगे। अब आपकी राशि और राशि स्वामी गुरु दोनों राहु के माया जाल से मुक्त हो जाएंगे। यह अत्यधिक उत्तम स्थिति है। राशि स्वामी गुरु का बल बढ़ जाएगा। गुरु के बल में वृद्धि से गुरु की दृष्टि भी बेहतर कार्य करना आरंभ कर देंगी। राशि स्वामी गुरु की मजबूत स्थिति सबसे पहले स्वास्थ्य को बेहतर करने का कार्य करेगी। शारीरिक रूप से स्वस्थ के साथ साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ, मजबूत और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। अनावश्यक मानसिक अशांति जैसी स्थिति से गुजर रहे दोस्त इस स्थिति से बाहर आएंगे, मानसिक रूप से मजबूत बनेंगे। बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में अद्भुत वृद्धि होगी। अब बुद्धि का व्यर्थ के कार्यों में अधिक उपयोग नहीं करेंगे, सदुपयोग करेंगे। पंचम भाव से विद्या, बुद्धि, संतान, प्रेम संबंधों और निवेश कार्यों का विचार किया जाता है। अब बुद्धि स्थान पर गुरु की मजबूत स्थिति बुद्धि को प्रबल शक्ति प्रदान करेगी। आपके ज्ञान की कोई सीमा नहीं रहेगी। विद्यार्थियों को भी इसका विशेष रूप से लाभ मिलने वाला है। पिछले लंबे समय से राहु के प्रभाव से विद्यार्थियों के मन में शिक्षा के प्रति बने हुए अरुचि जैसे भाव दूर हो जाएंगे। शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता बढ़ेगी। विद्यार्थी शिक्षा, अनुसंधान क्षेत्र और प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। पंचम भाव पर राहु का प्रभाव प्रेमियों को भी बहुत प्रभावित कर रहा था। अब प्रेमियों के प्रेम संबंधों में सकारात्मक मोड़ आएगा। परस्पर बनी संदेहास्पद स्थितियों से बाहर निकलेंगे। राहु के प्रेम प्यार भाव पर संचार से प्रेमियों के एक से अधिक प्रेम संबंध स्थापित हो रहे थे। अब प्रेमी अपने प्रेमी जन के प्रति ईमानदार एवं निष्ठावान दिखाई देंगे तथा प्रेम संबंधों में निस्वार्थ, पवित्रता और पारदर्शिता देखने को मिलेगी। परस्पर एक दूसरे के प्रति विश्वास में वृद्धि होगी तथा एक दूसरे की भावनाओं और विचारों का आदर करेंगे। संतान के संबंध में भी यह अत्यधिक उत्तम रहेगा। संतान सुख में वृद्धि होगी। राहु का प्रभाव संतान से संबंधित चिंता परेशानी पैदा कर रहा था। अब संतान क्षेत्र पर महत्वपूर्ण बदलाव आएगा। संतान क्षेत्र से पेश आ रही परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। चार नवंबर को शनि की वक्र दृष्टि से राहत भी संतान के संबंध में महत्वपूर्ण रहेगी। संतान के साथ पुराने समय से चले आ रहे गिले शिकवे हैं तो वह भी दूर हो जाएंगे। संतान के साथ संबंधों में स्नेह और मधुरता बढ़ेगी। पंचम भाव से राहु का प्रस्थान कर जाना संतान के इच्छुक नवदंपतियों के लिए भी बहुत बड़ी राहत लेकर आएगा। किसी वरदान से कम नहीं है। निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों को भी विशेष रूप से लाभ मिलेगा। पुराने समय में जोखिमपूर्ण निवेश में फंस चुका धन भी रिकवर हो सकता है। राहु अनैतिक रूप से धन कमाने, लॉटरी, सट्टा और जुए जैसे कार्यों की ओर झुकाव पैदा करता है। अब इस स्थिति से भी बाहर आएंगे। बुद्धि विवेक से सोच विचार कर सुरक्षित निवेश करेंगे। लंबे समय से भाग्य के सुख एवं सहयोग में महसूस हो रही कमी भी दूर हो जाएगी। भाग्य की प्रबल शक्ति प्राप्त होगी। आपके अधिकांश कार्य भाग्य की प्रबलता से ही पूर्ण हो जाएंगे। ईश्वरीय शक्ति और धर्म पर भी आस्था बढ़ेगी। आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल मिलेगा। एक सप्ताह के भीतर दूसरा बदलाव शनि की चाल में यू टर्न है। चार नवंबर को शनिदेव vakri अवस्था से मार्गी हो जाएंगे। इस वर्ष की शुरुआत में ही आपको साढ़े साती से बहुत बड़ी राहत मिली है, परंतु शनि की वक्र अवस्था के कारणवश साढ़े साती के अशुभ प्रभाव एक बार फिर से महसूस हो रहे हैं, क्योंकि vakri shani पीछे की तरफ साढ़े साती की ओर अग्रसर है। वक्र दृष्टियां भी रंग में भंग डालने का कार्य कर रही है। चार नवंबर को शनि vakri अवस्था से मार्गी हो जाएगा। अब शनि पीछे साढ़े साती की ओर नहीं बल्कि आगे बढ़ेगा। मेरे वह दोस्त जो साढ़े साती के अशुभ प्रभाव फिर से महसूस कर रहे थे, वह इस स्थिति से बाहर आ जाएंगे। शनि की वक्र दृष्टियों से भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। खासकर पंचम भाव पर शनि की वक्र दृष्टि से राहत मिलेगी। पंचम भाव और गुरु दोनों शनि की वक्र दृष्टि से मुक्त हो जाएंगे तथा और अधिक मजबूत स्थिति में आ जाएंगे। आपकी राशि के लिए गुरु राशि स्वामी के साथ साथ चतुर्थ भाव का स्वामी भी है, इसलिए गुरु पर शनि की वक्र दृष्टि चतुर्थ भाव के शुभ फलों को भी काफी प्रभावित कर रही थी। वक्र दृष्टि से राहत भूमि, भवन और वाहन से संबंधित सुखों में वृद्धि करेगी। उत्तम वाहन सुख के योग बनेंगे। माता जी के भी सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर बेहतरीन बदलाव देखने को मिलेगा। हर प्रकार से परिस्थितियां आपके पक्ष में होती हुई दिखाई देंगी। विदेश संबंधी अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होंगे।
गुरु से अलग होकर राहु भी सीधा चलेगा, शरारत नहीं करेगा। राहु सीधा चले तो राहु के बराबर कोई धनदाता नहीं है। चतुर्थ और कर्म भाव पर राहु केतु का प्रभाव करियर में सफलता और उन्नति के योग बनाएगा। साम दाम दंड वेद की नीति में निपुण बनाएगा। विदेश से तार जुड़ेंगे। विदेश जाने की चाहत वाले दोस्तों को इसका विशेष रूप से लाभ मिलेगा। एक सप्ताह के भीतर भीतर यह दो बदलाव आपका करेंगे बेड़ा पार। वर्ष के अंत में महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप नव वर्ष 2024 में प्रवेश करेंगे, जो नव वर्ष को भी बेहतरीन बना देगी। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में राशि स्वामी गुरुदेव की जय जयकार अवश्य करें। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।